आसाराम प्रकरण के मुख्य गवाह महेंद्र चावला के घर चोरी व ताला तोड़ने के मामले में उन्नीस में मरे हुए व्यक्ति को गवाह बनाकर एफआईआर रद्द करने वाले डीएसपी सतीश वत्स, एसएचओ सूरजभान व दो अन्य के विरुद्ध चावला ने एसपी पानीपत को दिया शिकायत पत्र व तुरंत कार्रवाई की मांग की। महेंद्र चावला ने बताया, उनकी जान को खतरा है और उनकी सुरक्षा बढ़ाई जाए।
आज मैं एसपी साहब को मिला, एसपी पानीपत को उनकी कोठी पे जाके मिला और मैंने शिकायत दी कि मेरे घर पे 19 चार उन्नीस को मेरे सुरक्षाकर्मी पुनीत ने मेरी गैरहाजिरी में मेरे घर का ताला तोड़ा, ट्रेस पास किया, सामान चोरी तो किया ही, साथ में उसकी जो मंशा थी पुनीत की वो केवल चोरी की नहीं थी। पुनीत ने एक षड्यंत्र रचा गांव, हमारे गांव सनौली खुर्द के कुछ लोगों के साथ, प्रियंका शर्मा, सुरेंद्र शर्मा, पप्पू शर्मा, संजय त्यागी और आसाराम बापू के गुंडों के साथ मिलके षड्यंत्र रचा और उस षड्यंत्र के जो मुख्य व्यक्ति थे ये थे डीएसपी सतीश वत्स, एसएचओ सूरज भान और इन ये और भी कई पुलिस वाले इसमें इन्वॉल्व थे। इन सब लोगों ने मिलके पहले तो मेरी सुरक्षा में कमी करनी शुरू कर दी, बूढ़े बीमार कर्मचारी लगाने शुरू कर दिए। फिर एक ये लापरवाह कर्मचारी लगाया गया पुनीत, जो उन्नीस चार उन्नीस को पहले तो मुझे वहाँ पे छोड़ के भाग गया, सिक्योरिटी छोड़ के, ड्यूटी छोड़ के भाग गया। फिर उसी तारीख को उन्नीस चार उन्नीस को शाम को वो हम घर पे पहुँचे सात, साढ़े सात, आठ बजे के आसपास। उसी टाइम हमारे घर घर पहुँचने से पहले ही उसने हमारे घर में वारदात कर दी। घर का मेन गेट फांद कर घर में आया, घर का ताला तोड़ा, सीसीटीवी सीसीटीवी के ऊपर कैमरा डाला ताकि साक्ष्य मिटाए जा सकें और भाग गया, सामान भी कुछ ले गया। वास्तव में पुनीत का जो उद्देश्य था, पानीपत पुलिस के अधिकारियों का या आसाराम के जो गुर्गे हैं उनका जो उद्देश्य था, उनका उद्देश्य था कि मेरे घर में कोई भी अवैध नशीला पदार्थ, अवैध हथियार या अन्य कोई भी गैरकानूनी सामान रख, रखने का उनका उद्देश्य था, ताकि मुझे किसी भी झूठे केस में फंसाया जा सके।
क्योंकि मेरे ऊपर आसाराम से समझौता करने के लिए बार बार जो है ये आसाराम के गुंडे और ये पानीपत के जो है लोकल हमारे स्थानीय जो आसाराम के सपोर्टर्स हैं, वो काफ़ी समय से दबाव बना रहे हैं। लेकिन हम नहीं माने तो फिर ये तरह तरह के हथकंडे अपना रहे थे, झूठी शिकायत दे रहे थे, फिर एस डीएसपी के साथ मिलके सुरक्षा में चूक करवा रहे थे। तो उसमें एफआईआर दर्ज हो गई थी पुनीत और प्रियंका शर्मा, सुरेंद्र शर्मा, पप्पू शर्मा, संजय त्यागी, इन पांचों लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई थी सनौली थाना में। अब उसके बाद क्या किया, क्योंकि ये सब लोगों का षड्यंत्र था, वो डीएसपी, एसएचओ सब नीचे से ऊपर तक सब ये षड्यंत्र था, तो इन्होंने क्या किया, एक सत्यनारायण सन ऑफ जीतराम मरे हुए व्यक्ति को इस केस में गवाह बनाया और अन्य जिन तीन लोगों को गवाह बनाया वो तीन व्यक्ति गांव में, सनौली गांव में रहते ही नहीं है, मतलब है ही नहीं, कभी इस गांव में उस नाम का कोई व्यक्ति रहता ही नहीं है, पहले कभी रहता भी नहीं था। ऐसे लोगों को इन्होंने गवाह बनाया जो इस गांव में रहते नहीं हैं, जो मर चुका है, और उनके आधार पे इन्होंने मुकदमे को कैंसिल कर दिया, एफआईआर को रद्द कर दिया। तो मैंने आरटीआई से कुछ पेपर्स निकलवाए, कुछ कोर्ट में एप्लीकेशन लगा के स्टेटस रिपोर्ट मंगवाई और सब मैंने दस्तावेज इकट्ठे करके आज मैं एसपी पानीपत को मिला। आज छुट्टी थी तो मैं एसपी साहब के निवास पे गया, कैंप ऑफिस में गया और एसपी सुमित कुमार को मैंने पर्सनली मिलके 46 पेजेज की एक कंप्लेंट दी है। 10 पेज की कंप्लेंट है, 36 पेजेज के उसमें सबूत लगे हुए हैं। वो सबूत मैंने आज एसपी साहब को दिए हैं और कार्रवाई की मांग की है। और मैंने एसपी साहब को ये भी कहा कि ये जो पुलिस सुरक्षा कर्मी, सॉरी पुलिस डीएसपी है या एसएचओ इंस्पेक्टर सूरज भान है या अन्य दो कर्मचारी हैं, ये कभी भी मेरे ऊपर जानलेवा हमला करवा सकते हैं, मुझे किसी झूठे केस में फंसा सकते हैं, अन्य किसी व्यक्ति के माध्यम से या किसी महिला के माध्यम से मेरे ऊपर आरोप लगा सकते हैं, झूठे केस में फंसा सकते हैं, तो मेरी सुरक्षा भी बढ़ाई जाए। मैंने सुरक्षा बढ़ाने की भी मांग की है। अब देखना है क्या होता है। यदि एसपी पानीपत की तरफ से हमें पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिलेगा, हमारी शिकायत पे कोई कार्रवाई नहीं होगी, तो हम आईजी साहब, डीजीपी साहब के पास भी जाएंगे और आवश्यकता पड़ी तो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक भी जाएंगे।
अर्थ प्रकाश के लिए पानीपत से मदन बरेजा की रिपोर्ट।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।